हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपनी YouTube channel perfect maths 4K पर। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि आज हम बात करेंगे RPF CONSTABLE and SI भर्ती 2024 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, इसमें बात करेंगे हम सैलरी कितनी रहेगी, वर्क कितना होगा, लीव कितना रहेगा, ट्रेनिंग कब होगी, कितने टाइम की ट्रेनिंग रहेगी और सैलरी तेरह मंथ की क्यों दी जाती है, क्योंकि ज़्यादातर नौकरियों में बारह मंथ यानी कि वन ईयर की सैलरी आपको दी जाती है। बट आरपीएफ में ऐसा क्या है जो कि यहाँ पर तेरह मंथ की सैलरी आपको दी जाती है। ठीक है, तो तेरह मंथ की सैलरी आपको क्यों दी जाती है, मैं सारे के सारे आपके डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ। और मैं हूँ आपका फ्रेंड्स आजम सैफी। करते हैं क्लास की स्टार्ट बिना टाइम वेस्ट की। सबसे पहले मैं बात करूंगा वर्क की, कि आपको वर्क क्या क्या करना पड़ेगा सर। ठीक है, क्योंकि अगर आप किसी जॉब करने जाते हो सबसे पहले हमें यही पता होना चाहिए कि हमें काम क्या करना है वहाँ जाने के बाद। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो रेलवे सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का काम आपको वहाँ करना है, यानी कि रेलवे की सुरक्षा करनी है और उसकी सभी चीज़ों का आपको बेसिकली तरीके से ध्यान रखना है। ठीक है, नंबर दो की बात करें तो रेलवे प्रॉपर्टीज़। ठीक है, रेलवे की जो भी निजी संपत्ति है उसका आपको ध्यान रखना है, उस पर किसी तरीके का कोई खतरा है तो आप उसकी सबसे पहले रेल मंत्रालय को इसकी सूचना देंगे। तीसरी बात करें तो रेलवे पैसेंजर, यानी रेलवे के जो भी यात्री होंगे उनकी आपको पूरी देखरेख करनी है, उनको किसी भी तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। ठीक है, ये बातें हैं। स्टेशन सुरक्षा, स्टेशन पर किसी तरीके का कोई चोर है, कोई यात्री किस तरह अवस्था में है, कोई परेशान है, तो आपको उस स्टेशन की सुरक्षा करनी होगी। एग्जाम टाइम सिक्योरिटी, यानी कि जो एग्जाम होता है, आपने देखा होगा अभी आरपीएफ की परीक्षा होगी, पीईटी का एग्जाम होता है, बहुत सारे एग्जाम, यूपी पुलिस, जितनी भी एग्जाम गवर्नमेंट एग्जाम या प्राइवेट एग्जाम होते हैं, तो आपको एग्जाम टाइम में सिक्योरिटी के तौर पर रखा जाएगा। इलेक्शन टाइम सिक्योरिटी, जैसे लोकसभा, विधानसभा, ग्राम पंचायत, इस तरीके के, सॉरी लोकसभा विधानसभा के जो चुनाव होते हैं उनमें आपको सिक्योरिटी के रूप में वहाँ नियुक्त किया जाएगा। फिर ट्रेन में लड़ाई झगड़े होते हैं किसी तरीके के, तो आपको उसमें बेसिकली तरीके से ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है, तो ये थे आपके रेलवे के यानी कि आरपीएफ के वर्क, यानी कि जो आरपीएफ वाले कांस्टेबल एंड एसआई जो हैं उनको ये वर्क यहाँ पर करना पड़ेगा। इसके बाद हम बात करेंगे ट्रेनिंग आपकी कब से कब तक चलेगी, और उसके बाद करेंगे आपकी सैलरी कितनी रहने वाली है, और उसके आगे बात करेंगे कि 2024 की एग्जाम डेट कब तक है और एडमिट कार्ड आपके कब तक जारी कर दिए जाएंगे। देखिए ट्रेनिंग की बात करें तो सुबह मॉर्निंग में साढ़े पाँच बजे से आपको ग्राउंड काउंटिंग पीटी परेड के लिए बुला लिया जाएगा। अब आप कैसा भी करें, तीन बजे उठें, चार बजे उठें, दो बजे उठें, बट आपको मॉर्निंग में पाँच तीस पर साढ़े पाँच बजे काउंटिंग हो जाएगी आपकी। ठीक है, आपको हर हालत में ग्राउंड पर पहुंचना होगा साढ़े पाँच बजे मॉर्निंग। ये जो चलेगी आपकी ग्राउंड काउंटिंग और पीटी परेड चलेगी आपकी स्टूडेंट यहाँ पर आठ बजे तक। इसके बाद दोस्तों आपको आठ बजे से साढ़े नौ बजे तक यानी कि डेढ़ घंटा ब्रेकफास्ट के लिए दिया जाएगा, यहाँ पर आपको नाश्ता करना होगा। इसके बाद साढ़े नौ से लेकर के एक बज के तीस मिनट तक आपको स्टडी का टाइम दिया जाएगा, आपको सब कुछ पढ़ाया जाएगा, आईपीएस की धारा पढ़ाई जाएंगी, जो भी आपका उनका सिलेबस में दिया होगा वो आपको यहाँ साढ़े नौ से डेढ़ बजे के टाइम आपको पढ़ने के लिए दिया जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको एक तीस से लेकर के पाँच तीस तक आपको दोस्तों हॉर्स परेड करवाई जाएगी और इसी के बीच आपको लंच कराया जाएगा, ठीक है। लंच के लिए आपको स्पेशल टाइम दिया जाएगा। इतनी बात यहाँ क्लियर हो जाए जाएँगे। फिर एक बजे से साढ़े पाँच बजे तक हॉर्स परेड के बाद आपको साढ़े पाँच से छः तक प्लेइंग होगी, आपको खेलने के लिए खिलाया जाएगा और फिर छः बजे आपकी काउंटिंग होगी और फिर डिनर कराया जाएगा, ठीक है। छः से आठ के बीच आपको डिनर कराया जाएगा और आठ बजे आपको आपके रूम में भेज दिया जाएगा। और आठ बजे मेन पॉइंट की बात है कि आठ बजे यहाँ पर लाइट ऑफ कर दी जाती है। इसके बाद आपको पढ़ना है, लिखना है या मोबाइल यूज करना है, आप कुछ भी कर सकते हैं। आप अपने रूम में चले जाएंगे और यहाँ पर जो है लाइट ऑफ कर दी जाएगी। तो ये रहेगा आपका टाइमिंग ट्रेनिंग का, ठीक है। ये स्पेशल ट्रेनिंग का टाइम रहेगा आपका RPF एंड कांस्टेबल का। ये जो है आपको बेसिकली तरीके से मैंने आपको बताने की पूरी कोशिश की है। अगर हम बात करें कि आपकी सैलरी क्या रहने वाली है, तो देखिए सैलरी की पहले हम बात करें कांस्टेबल की, तो दोस्तों कांस्टेबल की छब्बीस हज़ार से बत्तीस हज़ार के मध्य आपकी सैलरी रहने वाली है, ठीक है। यानी कि जो कांस्टेबल होंगे उनकी सैलरी छब्बीस हज़ार से लेकर के बत्तीस हज़ार तक सैलरी रहेगी। ये मैं बेसिक सैलरी की बात कर रहा हूँ, ठीक है, बेसिक सैलरी की बात कर रहा हूँ। अगर मैं ये ऑनलाइन से तरीके से बताऊँ तो आपको जो हैंड में आएगी, आपके जो हाथ में आएगी सैलरी, वो यहाँ पर पैंतालीस हज़ार की सैलरी आपको दी जाएगी कांस्टेबल वालों के लिए, ठीक है। अगर हम इसी तरीके एसआई की बात करें तो उनतालीस हज़ार से लेकर के पैंतालीस हज़ार तक जो आपकी वो बेसिक सैलरी रहने वाली है, ठीक है। बेसिक सैलरी आपकी रहेगी वो उनतालीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार तक आपकी बेसिक सैलरी रहेगी। इन हैंड की बात करें, ऑनलाइन से मिला के हम बात करें तो आपकी साठ हज़ार की सैलरी यहाँ पर होने वाली है। तो ये बात थी हमारी सैलरी की एस कांस्टेबल एंड एसआई। तो यही सैलरी आपकी 2024 में रहने वाली है, ठीक है। अब हम बात करेंगे हॉलीडे कितना रहता है, लीव आपको कब तक मिलता है, इस तरीके से आपके जो भी डाउट हैं वो आज की क्लास में सब कंप्लीट कर देंगे। आपको किसी भी तरीके का कोई भी डाउट आज नहीं रहने वाला है। देखिए लीव की बात करें तो यहाँ पर होली, दिवाली, ईद, इन किसी भी त्यौहार की आपको स्पेशल छुट्टी नहीं मिलती है, ठीक है। यहाँ पर आपको मैं इधर दिखा दे रहा हूँ, कांस्टेबल की बात करें तो पंद्रह सी एल मिल जाएंगे, तीस ई एल, तीस एच पी एल और वीकली, वीकली रेस्ट, ठीक है। इसी तरीके से एस आई के लिए तीस सी एल मिलेंगे, तीस ई एल मिलेंगे, तीस एच पी एल और वीकली टेस्ट, दोनों की सेम छुट्टियां मिलेंगी। बट यहाँ पर आपको किसी त्यौहार की स्पेशल छुट्टी नहीं दी जाएगी। इन छुट्टियों का उपयोग कभी भी कर सकते हैं, ठीक है। किसी का आपको इमरजेंसी है तो जो तीस सी एल हैं, तीस ई एल हैं, तीस एच पी एल हैं, इन वीकली टेस्ट हैं, इनमें आप यहाँ पर छुट्टी ले सकते हैं, ठीक है। बट आपको किसी भी त्यौहार की स्पेशल छुट्टी आरपीएफ में कांस्टेबल और एसआई में नहीं दी जाती है, ठीक है। ये जो छुट्टियाँ हैं आपकी, इन छुट्टियों में से आप किसी भी टाइम छुट्टी ले सकते हैं, जब आप किसी स्पेशल तौर पर कोई इमरजेंसी आपको, तब आप ले सकते हैं। बट यहाँ पर किसी भी त्यौहार की स्पेशल छुट्टी नहीं रखी गई है, ठीक है।
और अब बात करेंगे कि तेरह मंथ की सैलरी क्यों दी जाती है, तो यहाँ पर किसी त्यौहार की छुट्टी ना होने के कारण आपको तेरह मंथ की salary RPF constable and SI भर्ती को रेल मंत्रालय के द्वारा दी जाती है। ठीक है, तो जो भी कोई डाउट थे आपके मैंने सभी क्लियर कर। क्लास कैसी लगी मुझे कमेंट के माध्यम से आप बता सकते हैं। इसके बाद भी कोई डाउट्स है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। एक नेक्स्ट वीडियो के साथ मुलाकात करेंगे। Thank you for watch, thank you for support, thank you student.